का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel CAREER POINT पे। और देखिए दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे बिहार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, यानी बिहार_एक_दृष्टि में हम लोग देखेंगे। और ये आपको क्विक रिवीजन कराया, कराया जाएगा आपको। इसमें आपको 100 से लगभग 110 प्रश्न आपको इसमें टोटल करवाया जाएगा, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो बेसिक जो बिहार के बारे में जो आपको स्टार्ट आज किया जा रहा है। और ये आज बिहार का ये पहला है, ठीक है, पहला दिन है और इससे संबंधित आपको डे बाय डे आपको करवाया जाएगा बिहार से संबंधित। और ये मेन रूप से आपको बीपीएससी के लिए एंड बिहार एसआई दरोगा के लिए ये प्रश्न आपको बनाया गया है। और भी देखिए बिहार से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, जैसे बिहार एसएससी, सभी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिहार से संबंधित आपको बिहार के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका। और आपको teligram अगर चैनल आप ज्वाइन करना चाहते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारा पीडीएफ मिल जाएगा। तो आप ये teligram चैनल आपको वीडियो के नीचे लिंक दे देंगे, जहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा Facebook page है GEOGRAPHY by mukesh kumar, तो प्लीज़ आप लोग इसे जरूर से जरूर लाइक करिए। ये हमारा YouTube चैनल है दोस्तों, CAREER POINT by mukesh sir या फिर GEOGRAPHY by mukesh sir, दोनों में से कुछ भी आप सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएगा, जहाँ से आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और अच्छे से तैयारी आप कर सकते हैं। ये आपका Twitter हैंडल है, तो इस पर आप जरूर से जरूर इसे फॉलो करें। चलिए आज का देखते हैं पहला प्रश्न। और देखिए वन लाइनर प्रश्न है, जिसमें आपको टोटल वन टेन प्रश्न आप, आपको प्रश्न करवाया जाएगा। तो सबसे पहले पहला प्रश्न देखते हैं कि बिहार का प्राचीन नाम क्या है। तो बिहार का जो प्राचीन नाम है वो है प्राच्य या फिर पूर्व देश, इसे कहा जाता था वैदिक युग में। बिहार की राजधानी कहाँ है? तो बिहार की राजधानी आपको पटना है, पटना है, सभी को पता है। चलिए दूसरा अगला प्रश्न देखते हैं कि बिहार की राजभाषा क्या है। तो बिहार की जो राजभाषा है वो है आपका हिंदी। और अगर पूछा जाए कि बिहार की द्वितीय राजभाषा क्या है तो उर्दू है बिहार की द्वितीय राजभाषा। अन्य भाषाएं क्या है? बिहार की अन्य भाषाएं अगर पूछा जाए तो मैथिली, मगही, भोजपुरी, वज्जिका और अंगिका, ये बिहार की अन्य भाषाएं हैं। और बिहार के राजकीय पशु बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो बैल है बिहार का राजकीय पशु। और बिहार का जो राजकीय पक्षी है वो है आपको गौरैया। और बिहार का राजकीय चिन्ह जो है वो है आपका पीपल। देखिए इसमें आपको बहुत क्विक रिवीजन कराया जा रहा है, ठीक है। आपको मात्र 20 मिनट लगभग आपको इसमें लगेगा, 15 से 20 मिनट आपको टाइम लगेगा, जिसमें आपको बेसिक नॉलेज आपको काफ़ी मिल जाएगा बिहार से संबंधित। और इसका आज पहला दिन है, इसी संबंधित आपको दूसरा तीसरा दिन आपको पूरा बिहार कवर कराया जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि बिहार का जो राजकीय दिवस है वो मनाया जाता है आपको 22 मार्च, ठीक है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। आगे देखते हैं अवस्थिति, मतलब बिहार कहाँ पे स्थित है, तो उत्तर के पूर्वी भाग में, ठीक ना, देश के उत्तर पूर्वी भाग में आप देखिएगा तो बिहार आपको मिलेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि बिहार से संबंधित महत्वपूर्ण बातें क्या-क्या है।
तो यहाँ भगवान बुद्ध का जन्म हुआ, ठीक है। बुद्ध यहाँ पे देखिए गलती लिखा गया है, थोड़ा इस पर सुधार कर लीजिएगा। भगवान बुद्ध का जन्म हुआ। चौबीसवें जैन तीर्थंकर यानी कि महावीर का यहाँ पे जन्म हुआ, उनका निर्वाण की प्राप्ति हुई। ऋषि मुनियों तथा अनेकानेक प्रमुख व्यक्तियों का ये कर्म भूमि है और ये जन्मभूमि है, तो ये महत्व है। आगे है कि बंगाल से अलग होकर बिहार एवं उड़ीसा का गठन कब हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बंगाल और उड़ीसा से जो अलग होकर के बिहार का गठन हुआ था 22 मार्च 1912 ईस्वी को, और इसी तारीख से इसी 22 मार्च को आपको बिहार दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि बिहार का उड़ीसा से पृथक्करण कब हुआ, मतलब उड़ीसा से कब अलग हुआ था, तो 1936 ईस्वी में। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि राज्य का वर्तमान स्वरूप, वर्तमान में जो आपका राज्य है बिहार, इसका जो है 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड अलग हुआ था और बिहार एक अभी वर्तमान स्वरूप 15 नवंबर 2000 ईस्वी से अलग होकर के झारखंड अलग हुआ और उसके बाद बिहार अभी वर्तमान में है। आगे देखते हैं कि बिहार का क्षेत्रफल कितना है, जो बहुत बार पूछा गया है, चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर बिहार का क्षेत्रफल है। नेक्स्ट है कि बिहार की दृष्टि से भारतीय राज्यों में स्थान, सॉरी क्षेत्रफल की दृष्टि में पूछ रहा है कि जो भारतीय राज्य है उसमें कैवा स्थान है बिहार का, तो क्षेत्रफल में है दोस्तों बारहवां, ठीक है, याद रखिएगा। आगे है कि देश के कुल क्षेत्रफल का कितना हिस्सा है बिहार का, तो मात्र 2.86% देश के कुल क्षेत्रफल का बिहार का हिस्सा है। नेक्स्ट है आपको कि बिहार का जो ज्यामितीय आकृति है वो कैसी है, तो लगभग बिहार की जो ज्यामितीय आकृति है वो कैसा है, आयताकार है, ठीक है। हम्म, आगे देखते हैं कि अक्षांशीय विस्तार आपको याद होना चाहिए कि बिहार का अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड उत्तरी अक्षांश से 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकेंड उत्तरी अक्षांश, ये आपका अक्षांशीय विस्तार हो गया। और आपका देशांतरीय विस्तार आपको याद होना चाहिए कि तिरासी मिनट सॉरी तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकेंड पूर्वी देशांतर से 80 डिग्री 17 मिनट 40 सेकेंड पूर्वी देशांतर। तो ये अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार आपको याद होना चाहिए, एग्जाम में आपको कई बार पूछा गया है। आगे है कि राज्य का विस्तार, राज्य का जो विस्तार है बिहार राज्य का लंबाई कितनी है दोस्तों, इसके उत्तर से दक्षिण जो लंबाई है 312 किलोमीटर है, ठीक है। उत्तर से लेकर के दक्षिण तक, ये नॉर्थ से लेकर के साउथ तक इसकी लंबाई है तीन सौ सॉरी तीन सौ बाईस किलो बासठ किलोमीटर और चौड़ाई जो है पूर्व से पश्चिम की ओर चार सौ तिरासी किलोमीटर। अगला प्रश्न है आपका कि राज्य की भौगोलिक सीमाएं आपको बताना है कि भौगोलिक सीमाएं क्या है, तो उत्तर में आपको नेपाल मिलेगा, दक्षिण में है झारखंड, पूर्व में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में कौन सा है उत्तर प्रदेश। तो ये भौगोलिक सीमाएं आपको कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि नहीं बिहार की चौहद्दी क्या है, तो उत्तर में नेपाल है, दक्षिण में झारखंड है, पूर्व में आपको पश्चिम बंगाल है और पश्चिम में उत्तर प्रदेश है। अगला देखते हैं प्रश्न कि राज्य की सीमाओं को स्पर्श करने वाला राज्य बताना है कि राज्य की सीमाओं को कौन-कौन से राज्य स्पर्श करता है, तो ये एक झारखंड जो दक्षिण में है, पश्चिम बंगाल जो पूर्व में है और उत्तर प्रदेश जो पश्चिम में है। और एक हमारा देश से मात्र सटा हुआ है, नेपाल से बिहार सटा हुआ जो नॉर्थ में है।
अगला प्रश्न देखते हैं कि उच्च न्यायालय, जो बिहार में उच्च न्यायालय है वो पटना में है, पटना उच्च न्यायालय, इसकी स्थापना हुई थी 1916 ईस्वी में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि विधानमंडल, जो बिहार में विधानमंडल है दोस्तों ये द्विसदनात्मक है, मतलब यहाँ विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, ठीक है, दोनों है, इसीलिए इसको कहते हैं द्विसदनात्मक। और देखते हैं अगला प्रश्न है कि लोकसभा में सदस्यों की कितनी संख्या है, तो बिहार से लोकसभा में 40 सीट आपको है। अगला है कि लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटें कितनी हैं, तो अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षित सीटें हैं लोकसभा में वो है आपको 6 बिहार से। अगला है कि विधानसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है, तो बिहार विधानसभा में टोटल है 243 सीट। नेक्स्ट प्रश्न है आपको कि विधानसभा में अनुसूचित जाति के आरक्षित सीटें कितनी हैं, तो विधानसभा में अनुसूचित जाति की जो आरक्षित सीटें हैं वो है आपका 40। कितना है? 40। अगला है कि विधान परिषद की संख्या कितनी है, तो 75। कई बार एग्जाम में पूछा गया, विधान परिषद की संख्या 75। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है, तो 16। ठीक है, राज्यसभा में बिहार से कितना सीट है, तो 16 सीट है। आगे देखते हैं कि परमंडलों की संख्या कितनी है दोस्तों, तो परमंडल की संख्या टोटल 9 है और ये 9 कौन-कौन से परमंडल है, तो पटना, मगध, तिरहुत, सारण, दरभंगा, कोसी, भागलपुर, मुंगेर और पूर्णिया। तो ये जो 9 परमंडल है ये आपको याद रखना है, कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, छांटने के लिए पूछ दिया जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन से बिहार के परमंडल नहीं है। ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए, तभी आप छांट सकते हैं, है ना। तो चलिए जितने भी आपको प्रश्न लिया गया काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के व्यू से, और ये लगभग सभी प्रश्न आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं। जिलों की संख्या बिहार में भी वर्तमान में है 38। अनुमंडलों की संख्या अगर पूछा जाए तो कितना हो जाएगा, 101। अगला प्रश्न है आपका कि सामुदायिक प्रमंडलों की संख्या, अब बताइए कि सामुदायिक प्रमंडल की संख्या है 534। राज्य में कस्बों की कुल संख्या है 130। कितना कस्बा है, 130। और नगर जमाव या नगर समूह कितने हैं बिहार में, तो टोटल है आपका 14। नेक्स्ट प्रश्न है कि महानगर की संख्या कितनी है, अगर महानगर तो एकमात्र महानगर पटना महानगर है। अगला है कि 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर, 1 लाख से जो अधिक जनसंख्या वाले जो नगर है बिहार में वो है आपका 26। तो ये कई बार आपको पूछा गया है, 1 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर, याद रखिएगा। राजस्व गांव की संख्या कितनी है बिहार में, तो 44,874 राजस्व गांव की संख्या है। अगला प्रश्न देखते हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या कितनी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जनसंख्या तो आपको फिक्स है कि आपको पूछा ही जाता है, बीपीएससी में पूछा गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा बिहार से जितने भी संबंधित प्रश्न है सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार जो बिहार की जनसंख्या है वो दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है, ठीक है, दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन जनसंख्या है।
अगला देखते हैं दोस्तों कि शहरी जनसंख्या कितनी है बिहार की, तो शहरी जनसंख्या है एक करोड़ सत्रह लाख अंठावन हजार सोलह, यानी कि ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत शहरी जनसंख्या। बहुत कम शहरी जनसंख्या है बिहार में, है कि नहीं। ज़्यादा यहाँ पे ग्रामीण जनसंख्या निवास करती है। जैसे कि देखिए ग्रामीण जनसंख्या कितनी है बिहार में, तो नौ करोड़ तेईस लाख इकतालीस हज़ार चार सौ छत्तीस, यानी टोटल जनसंख्या का 88.7% जो है आपका ग्रामीण जनसंख्या है। अगला प्रश्न है आपको पुरुष जनसंख्या, तो बिहार की पुरुष जनसंख्या टोटल कितनी है, तो पाँच करोड़ बयालीस लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ संतावन, जो 52.14% पुरुष की जनसंख्या है। ये आपको याद रखना है डेटा, और डेटा आपको ग्यारह के जो जनगणना है ना, इसी के आधार पे आपको डेटा दिया गया है जो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला देखिए आपको है कि महिला जनसंख्या बिहार में कितनी है, तो चार करोड़ अंठानवे लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पंचानवे, यानी कि टोटल जनसंख्या का 47.86% बिहार में महिला निवास करती है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि जनसंख्या की दृष्टि से भारतीय राज्यों का बिहार का स्थान कौन सा है, तो देखिए जनसंख्या की दृष्टि से अगर बिहार का स्थान देखें तो तीसरा है। पहला है आपका यूपी का, दूसरा है आपका महाराष्ट्र का, ठीक है, और तीसरा है आपको बिहार का, महाराष्ट्र, ठीक है, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा हो गया आपका बिहार और चौथा हो गया आपका वेस्ट बंगाल। तो ये चार कम से कम याद रखिएगा जो आपको बता बराबर आपको एग्जाम में सजाने के लिए पूछ दिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं आपका देश की कुल जनसंख्या का हिस्सा, तो देश की कुल जनसंख्या का हिस्सा जो बिहार में निवास करता है वो 8.60% बिहार में निवास करता है, ठीक है। अगला है आपको कि सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, तो बिहार में जो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है वो है आपका पटना, जहां अंठावन लाख अड़तीस हजार चार सौ पैंसठ व्यक्ति निवास करते हैं। अगला प्रश्न देखिए कि निम्न जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो निम्न है आपका शेखपुरा में, और शेखपुरा की जनसंख्या कितनी है, तो छः लाख बत्तीस हजार चार सौ बयालीस व्यक्ति। और ये जितनी भी डाटा है 2011 के अनुसार है, ठीक है, जो आपको 11 के अनुसार ही एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला, तो घनत्व में है सबसे अधिक शिवहर का, ठीक है। शिवहर में जो जनसंख्या घनत्व है, ऐसा नहीं कि देखिए बहुत सारे लड़कन गलत करते हैं कि जनसंख्या घनत्व सोच लेते हैं कि पटना का होगा क्योंकि पटना में बहुत लोग रहते हैं, नहीं, शिवहर का है दोस्तों, ठीक है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व यहाँ है 1880 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, मतलब कि एक वर्ग किलोमीटर में कितना व्यक्ति रह रहे हैं, तो 1880 व्यक्ति हैं। नेक्स्ट है कि आपको न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला, अगर न्यूनतम पूछ लिया जाए तो हो जाएगा आपका कैमूर, ठीक है, और कैमूर का कितना है दोस्तों, तो 488 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है आपको कि लिंगानुपात 2011 के अनुसार लिंगानुसार लिंगा लिंगानुपात कितना है, लिंगानुपात आपसे पूछ रहा है 2011 के अनुसार। तो बिहार का जो लिंगानुपात है 918 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष, ठीक है, यानी कि 1000 पुरुष पे कितनी महिलाएं हैं, 918। तो इसी को कहा जाता है लिंगानुपात, मतलब कि 1000 पुरुष हैं और जिसमें महिला कितनी है तो 918, ठीक है, याद रखिएगा लिंगानुपात कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला है कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला अगर पूछ लिया जाए तो बिहार का जो सर्वाधिक लिंगानुपात है वो गोपालगंज है, ठीक है। हाँ, गोपालगंज में कितनी है तो 1021 महिलाएं प्रति 1000 पुरुष पर, मतलब कि यहाँ महिलाएं ज़्यादा है, मतलब कि 1021 महिला है 1000 पुरुष पे, तो यहाँ लिंगानुपात सबसे अधिक है। और न्यूनतम जो लिंगानुपात है वो है आपका मुंगेर। मुंगेर जिला में है 800 मात्र छिहत्तर महिलाएं, 876 महिलाएं 1000 पुरुषों पर, तो ये हो गया आपका न्यूनतम। और नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला, तो क्षेत्रफल में जो सबसे बड़ा है वो पश्चिमी चंपारण है, ठीक है, जो नेपाल से सटा हुआ है। इसका जो क्षेत्रफल है 5228 वर्ग किलोमीटर। और नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन सा है, तो छोटा है हमारा शिवहर, ठीक है, मात्र तीन सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है ना। सबसे बड़ा पश्चिमी चंपारण और सबसे छोटा शिवहर। नेक्स्ट है कि 2011 के दशक में जनसंख्या वृद्धि कितनी हुई थी, 2001 से लेकर के 11 में जो दशकीय वृद्धि, मतलब कि 1 से 11 में कितना साल हुआ, 10 वर्ष, तो 10 वर्ष में कितनी जनसंख्या की वृद्धि हुई, तो 25% जनसंख्या की वृद्धि हुई, पच्चीस दशमलव जीरो चार। कभी-कभी आपको 25 भी दे देगा, तो यहाँ टोटल एग्जैक्ट दिया गया है, यानी पच्चीस दशमलव जीरो चार परसेंट जनसंख्या की वृद्धि हुई। अगला देखते हैं दोस्तों कि 2001 से 2011 के दशक में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है, तो मधेपुरा। मधेपुरा में जो है 2001 से लेकर 11 में 11 तक सबसे अधिक जनसंख्या की वृद्धि हुई थी। कितनी वृद्धि हुई थी, तो 31.12%। और टोटल बिहार का था 25.04, लेकिन मधेपुरा में कितना हो गया, 31.12, जो सबसे अधिक है वृद्धि के मामले में। अगला प्रश्न देखिए कि 2001 से 11 के दशक में न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला है आपका गोपालगंज। गोपालगंज जो है ये न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि वाला है और गोपालगंज में ही सबसे अधिक लिंगानुपात भी है, तो दोनों याद रखिएगा। न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि भी गोपालगंज का है मात्र उन्नीस दशमलव जीरो दो प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि राज्य की कुल साक्षरता दर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो साक्षरता दर है राज्य का 61.8, मात्र 61.83 है ना, टोटल है 83, तो याद रखिएगा 61.83 जो बिहार की साक्षरता दर है, जो पूरे भारत में सबसे कम है, मतलब निचले पायदान पे है। अगले प्रश्न है कि पुरुष साक्षरता दर बिहार का कितना है, तो 71.2% पुरुष साक्षरता दर है। पुरुष में भी बिहार सबसे नीचे है। महिला साक्षरता कितना है बिहार का, तो मात्र 51.5%, ठीक है, हाँ 51.5%। नेक्स्ट देखते हैं कि साक्षरता की दृष्टि से भारतीय राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश में बिहार का जो स्थान है वो अंतिम स्थान है दोस्तों। केंद्र शासित में भी ले लीजिए और आपको राज्य में भी ले लीजिए, तो दोनों में आपको 35वें स्थान और सबसे लास्ट स्थान पे है।
अगला है कि साक्षरता की दृष्टि से भारतीय राज्यों का स्थान कौन सा है, तो भारतीय राज्य में भी बिहार सबसे नीचे है, यानी कि 28वें स्थान पे है। अगला है कि पुरुष साक्षरता की दृष्टि से भारतीय राज्यों कितने नंबर पे है, तो जो बिहार का जो स्थान है पुरुष साक्षरता में ये भी है आपको सबसे नीचे, यानी कि 28। पुरुष में भी सबसे आपको बिहार नीचे है साक्षरता के हिसाब से। सबसे ऊपर कौन है, तो केरल। और चलिए अगला है कि महिला साक्षरता की दृष्टि से भारतीय राज्यों में बिहार का जो स्थान है वो भी आपको सबसे नीचे है, यानी कि 28 नंबर पे है। नेक्स्ट है आपको कि सर्वाधिक साक्षरता वाला जो जिला है वो है आपका रोहतास। ये है रोहतास जो सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला है, जहां 73.37% लोग शिक्षित हैं। अगला है कि न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है आपका पूर्णिया, जहां 51.08% लोग शिक्षित हैं। न्यूनतम पूर्णिया और सबसे अधिक रोहतास, याद रखिएगा कई बार पूछा गया है। बिहार की जो प्रमुख नदियां हैं, कौन कौन सी नदियां यहाँ बहती है, तो गंगा नदी सबसे प्रमुख नदी जो बिहार को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। सरयू नदी, गंडक नदी, बूढ़ी गंडक, बागमती, कोसी, महानंदा, कमला, पुनपुन, फल्गु, सकरी, पचाने, करमनाशा। तो ये कुछ बिहार की प्रमुख नदियां हैं। देखिए नदियों से संबंधित आगे हम लोग और भी प्रश्न देखेंगे नेक्स्ट डे में, है ना। तो अभी आपको मेन आपको जो बेसिक नॉलेज है वो आपको दिया जा रहा है फर्स्ट डे में। अगला प्रश्न देखते हैं आपको कि बिहार का शोक हजार बार पूछा गया सभी एग्जाम में, कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक। नेक्स्ट है कि बिहार के प्रमुख दोआब, दोआब का मतलब क्या होता है कि दो नदियों के बीच की भूमि को क्या कहते हैं, दोआब कहते हैं। एक मान लीजिए एक नदी बह रही है, एक नदी ये बह रही है, इसके बीच की भूमि को कहते हैं दोआब। तो बिहार में जो प्रमुख दोआब है वो घा घाघरा गंडक दोआब है, गंडक कोसी दोआब है और कोसी महानंदा दोआब है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि गंगा नदी का बिहार में प्रवेश कहाँ पे होता है, तो भोजपुर जिले में होता है, ये आपको पूछा गया प्रश्न है। तो गंगा नदी जो बिहार में प्रवेश करता है वो भोजपुर में। अगला है कि बिहार के जलप्रपात बताना है, तो ककोलत जलप्रपात आपको पता होगा जो ठंडे जल के लिए जाना जाता है, जो नवादा में है, है ना। अगर नहीं गए हैं तो जाइए वहाँ पे, काफ़ी अच्छा पर्यटक लोग आते रहते हैं। नेक्स्ट है दुर्गावती जलप्रपात जो है आपका रोहतास में, ठीक है। तो ये दोनों ककोलत जलप्रपात याद रखना है। आगे है गर्म जल कुंड, तो बिहार में जो गर्म जल कुंड के जो झरने हैं दोस्तों वो है सप्तधारा, है ना, सतघरवा झरना, ब्रह्मकुंड, सूर्यकुंड, गौमुख कुंड जो राजगीर में है, लक्ष्मण कुंड, सीता कुंड, है ना, जो मुंगेर में है। तो ये कुछ जो गर्म जल के झरने हैं जो आपको छांटने के लिए दे देगा कि निम्नलिखित में से कौन से गर्म गर्म जल के झरने हैं, तो ये नाम आपको याद रखना है। अगला है कि सिंचाई के साधन, जो बिहार में सिंचाई के साधन है वो प्रमुख नहरें हैं, तालाब है, कुएं हैं, नलकूप है और पाइन है, इसके द्वारा बिहार में सिंचाई की जाती है। अगला है कि प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं, तो प्रमुख सिंचाई जो परियोजना है बिहार में वो गंडक परियोजना, सोन परियोजना और कोसी परियोजना है। यानी कोसी नदी पे बनाया कोसी परियोजना, सोन नदी पे बनाया गया सोन परियोजना, गंडक नदी पे बनाया गया है गंडक परियोजना। अगला है दोस्तों कि प्रमुख ताप विद्युत परियोजनाएं। तो बिहार में जो प्रमुख ताप विद्युत परियोजनाएं हैं वो है बरौनी ताप विद्युत परियोजना, है ना, मुजफ्फरपुर ताप विद्युत परियोजना, कहलगांव ताप विद्युत परियोजना और बाढ़ ताप विद्युत परियोजना, जो अभी निर्माणाधीन है, अभी जो बन ही रहा है, है ना। तो इतना ताप विद्युत परियोजनाएं जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि प्रमुख पहाड़ियाँ। बिहार में जो प्रमुख पहाड़ियाँ हैं जो आपको पूछा जाता है, शिवालिक की पहाड़ी के अवशेष बिहार में है, है ना, रामनगर दून की पहाड़ियाँ हैं, रामेश्वर की पहाड़ियाँ हैं जो पश्चिमी चंपारण में है, कई बार पूछा गया है। बराबर की पहाड़ियाँ जो आपको गया में है, है ना, राजगीर और गिरियक की पहाड़ियाँ आपको पूछा जाता है। बिहार शरीफ के समीप जो छोटी पहाड़ी है उसको वीर पहाड़ी भी कहा जाता है। शेखपुरा के समीप गिरहिंडा की पहाड़ी है, है ना, और जमालपुर की पहाड़ी और फिर खड़गपुर पहाड़ी श्रेणी। तो ये कुछ बिहार की प्रमुख पहाड़ियां हैं। इसके बारे में हम लोग आगे भी देखेंगे विस्तार से, अभी हम लोग सिर्फ इसका बेसिक देख रहे हैं, ठीक है। हाँ, आगे देखते हैं दोस्तों जलवायु। तो बिहार की जो जलवायु है ये मानसूनी जलवायु है। कैसी जलवायु है? मानसूनी। भारत की भी जलवायु मानसूनी है और बिहार की भी जलवायु कैसी है? मानसूनी है। अगला है कि प्रमुख ऋतु। तो बिहार की जो प्रमुख ऋतुएं हैं वो है ग्रीष्म ऋतु, और ग्रीष्म ऋतु का जो काल होता है वो मार्च से लेकर के जून तक होता है। वर्षा ऋतु का जो समय है वो मध्य जून से लेकर के अक्टूबर यानी मध्य अक्टूबर तक लगभग होता है। और शरद ऋतु का जो काल है वो नवंबर से लेकर के फरवरी तक होता है। आगे देखते हैं कि औसत वर्षा। तो बिहार में जो औसत वर्षा होता है 112 सेंटीमीटर यहाँ पे वार्षिक औसत वर्षा होता है। और नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार का कुल वन क्षेत्र कितना है, तो 6845, मात्र 7.27%, बहुत कम बिहार में वन है यहाँ, क्योंकि मैदानी इलाका है तो यहाँ वन देखने को बहुत कम मिलता है। जो भी वन था, जंगल था, वो सब कहाँ चला गया, तो झारखंड में चला गया। अगला देखते हैं दोस्तों कि सर्वाधिक गर्म जिला। तो बिहार का जो सर्वाधिक गर्म जिला है वो है आपका गया। और गया का जो यहाँ टेम्परेचर रहता है 105 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि सर्वाधिक वार्षिक औसत तापमान जो है वो कहाँ का है, तो भागलपुर का। सर्वाधिक औसत वार्षिक जो तापमान है वो भागलपुर का है। सर्वाधिक औसत आर्द्रता वाला जो स्थान है वो भी आपका भागलपुर है। आर्द्रता में भी और औसत तापमान में भी भागलपुर आगे है। नेक्स्ट है कि बिहार में मानसून का जो प्रवेश होता है वो 9 से लेकर के 10 जून तक बिहार में प्रवेश होता है। भारत में कब होता है, तो भारत में होता है आपको 1 जून को, ठीक है, भारत में होता है 1 जून को, लेकिन बिहार में होता है आपको 9 से लेकर के 10 जून को। 1 जून को होता है भारत में केरल में, ठीक है, ये मैंने मैप बनाकर दिखा दिया। आगे है कि वर्षा का जो स्रोत है वो दक्षिण पश्चिम मानसून की बंगाल की खाड़ी की शाखा। बिहार में जो मेन रूप से वर्षा होती है, है ना, जो दक्षिण पश्चिम मानसून जो आती है सबसे पहले केरल में, और केरल में टकराने के बाद ये दो भागों में बढ़ जाती है। एक चल जाती है बंगाल की खाड़ी की शाखा, एक चल जाती है अरब सागर की शाखा। तो बिहार है आपका यहाँ पे, तो बिहार में जो वर्षा होता है वो बंगाल की खाड़ी की शाखा से वर्षा होता है, तो याद रखिएगा। अगला है कि सर्वाधिक वर्षा वाला जो जिला है बिहार में वो है आपका किशनगंज।
नेक्स्ट है कि सर्वाधिक वर्षा का स्थान भी आपका किशनगंज ही है और सबसे अधिक वर्षा वाला जिला भी किशनगंज ही है। अगला है कि राज्य में यातायात एवं परिवहन साधन कौन कौन से हैं, तो यहाँ सड़क मार्ग देखने को मिलेगा, रेल मार्ग, वायु मार्ग और जल मार्ग यहाँ का प्रमुख यातायात साधन है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि बिहार की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, N H thirty one. N H thirty one जो है नेशनल हाईवे थर्टी वन है ना, ये बिहार की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग है। अगला देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न, बिहार में रेलवे का शुभारंभ कब हुआ था? तो रेलवे का जो शुभारंभ हुआ था बिहार में अठारह सौ से अठारह सौ बासठ ईस्वी में हुआ था, अठारह सौ साठ से बासठ में, है ना, यहाँ साठ कर लीजिएगा, अठारह सौ साठ बासठ में रेलवे का शुभारंभ हुआ था। अठारह सौ तिरपन में सबसे पहले रेलवे चलाया गया था, रेल चलाया गया था, है ना, डलहौजी के समय में, है ना, मुंबई से लेकर थाने के बीच, ठीक है। और बिहार में जो चला था अठारह सौ साठ से बासठ में। अगला है कि बिहार का प्रथम रेलवे, तो प्रथम रेलवे जो था बिहार में ईस्ट इंडिया रेलवे, कौन था? ईस्ट इंडिया रेलवे, जो याद रखना है आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं कि राज्य से होकर गुजरने वाला प्रमुख रेलवे क्षेत्र, तो बिहार से कौन कौन से रेलवे क्षेत्र गुजरता है? तो पूर्वोत्तर रेलवे, है ना, पूर्वी रेलवे एवं उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे और पूर्व मध्य रेलवे। तो ये आपको छांटने के लिए पूछ दिया जा सकता है एग्जाम में, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि प्रमुख रेलवे जंक्शन, तो बिहार के प्रमुख रेलवे जंक्शन कौन कौन से हैं? तो पटना, हाजीपुर, बरौनी, कटिहार, बख्तियारपुर, गया, मुजफ्फरपुर, जमालपुर और मानसी, ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला है आपका कि राज्य में वायु परिवहन का सर्वप्रथम विकास, यानी वायु परिवहन का सबसे पहले विकास बिहार में कब हुआ? तो उन्नीस सौ साठ ईस्वी। कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ साठ में। अगला है कि राज्य का प्रमुख हवाई अड्डा, तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्रमुख जो हवाई अड्डा है वो जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा पटना। तो जो पटना में हवाई अड्डा है इसका नाम आपको कई बार पूछा गया है, तो जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा ये आपको पूछ लिया जाएगा, बीपीएससी में पूछा गया है ना कि जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा कहाँ है, तो पटना में है, तो याद रखना है। अगला है प्रश्न कि सैनिक हवाई अड्डा कहाँ है, तो सैनिक हवाई अड्डा जो है बिहटा में है और मुजफ्फरपुर में है। नेक्स्ट है कोई अन्य हवाई अड्डे जो है गया में है, मुजफ्फरपुर में है, भागलपुर में और रक्सौल में भी आपको हवाई अड्डा बनाया गया है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं दोस्तों कि बिहार में जल परिवहन, तो जल परिवहन जो है बिहार में 80 किलोमीटर लंबा आंतरिक जलमार्ग है बिहार में, याद रखिएगा। अगला है कि बिहार जो है समुद्र तट से दूरी कितनी है, तो बिहार की समुद्र तट से जो दूरी है वो 200 किलोमीटर दूरी है और सबसे नज़दीक जो है वो आपको बंगाल की खाड़ी आपको मिलेगा, तो 200 किलोमीटर दूर है। अगला प्रश्न देखिए कि समुद्र तट से औसत ऊंचाई कितनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तिरपन मीटर, ठीक है, 53 मीटर जो है बिहार ऊंचा है समुद्र तल से, औसत ऊंचाई है फिफ्टी, फिफ्टी थ्री मीटर, याद रखिएगा। प्रमुख धर्म बिहार के कौन कौन से हैं, तो हिंदू धर्म जो सबसे बड़ा धर्म है, फिर है आपको मुस्लिम धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म और भी छोटे छोटे कुछ कुछ धर्म है जैसे कि बौद्ध, जैन, पारसी लोग भी यहाँ पे कुछ कुछ रहते हैं। तो इन लोग, ये आपका बिहार का धर्म हो गया। बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सूफी सिलसिला जो हुआ था फिरदौसी सिलसिला।
आगे चलते हैं नेक्स्ट कि बिहार का महापर्व, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो छठ पर्व है। सबको पता है कि बिहार का जो छठ पर्व है ये महापर्व है। प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं बिहार में? तो कठघोड़वा नाच, लौंडा नाच, धोबिया नाच, झूमर, ये कुछ महत्वपूर्ण आपको लोक नृत्य हैं। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पूरी बीपीएससी की तैयारी करवाई जा रही है और आपको एएसआई का तैयारी करवाया जा रहा है। आप प्ले में जाकर के पूरी तैयारी कर सकते हैं, वहाँ आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। एसआई या बीपीएससी से संबंधित टेस्ट आपको करवाया जा रहा है दोनों का, और टेस्ट का टाइमिंग है रात में नौ बजे से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि प्रमुख लोक नाट्य, तो लोक नाट्य जो बिहार के प्रमुख है वो जट जटिन है, सामा चकेवा है, विदेशिया है, मकुली है, है ना, मकुली बाका है, कीर्तनिया है और डोमकच है। तो ये आपको नाम कुछ कुछ महत्वपूर्ण नाम है जो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि छांटने के लिए बार बार एग्जाम में कभी कभी दे दिया जाता है, ठीक है। हाँ, बिहार के एग्जाम में तो आपको पूछा ही जाएगा। और नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों कि प्रमुख चित्रकला शैली, तो बिहार की जो प्रमुख चित्रकला शैली है वो पटना कलम शैली और मधुबनी चित्रकला शैली, जो कई बार आपको एग्जाम में पूछा गया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिहार की मधुबनी जिला का मधुबनी चित्रकला शैली। तो ये था कुछ बिहार से संबंधित आज महत्वपूर्ण प्रश्न एक दृष्टि में, और इसका आज पहला दिन हम लोग देखें और फिर हम लोग देखेंगे कुछ अगले बार, अगले दिन दूसरा, यानी दूसरे दिन हम लोग देखेंगे बिहार से संबंधित और भी प्रश्न। तो इसी प्रकार से लगभग आपको पूरे बिहार कवर करा दिया जाएगा एग्जाम तक। तो आपको अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये आपका teligram चैनल है, जो वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। ये आपका Facebook page है Geography by mukesh kumar, तो प्लीज़ दोस्तों इसे ज़रूर से ज़रूर आप लोग लाइक करें। और ये आपका YouTube चैनल है यानी Geography by mukesh sir या फिर करियर, ये हमारा तो हमारा Geography by mukesh kumar हमारा Facebook page है दोस्तों, और ये आपका YouTube चैनल है Geography by mukesh kumar या फिर CAREER POINT by mukesh sir. तो ये दोनों आप कुछ भी सर्च कीजिएगा आपको आ जाएगा, और उसको आप लोग कुछ करना नहीं है, सब्सक्राइब कर लेना है और चैनल से आप जुड़ जाइएगा और अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं आगे की। और तो ठीक है दोस्तों, आप Twitter से जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारा Twitter है, इस पर आप लोग इसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, जहां से आप फॉलो कर सकते हैं। तो ठीक है, हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच। जय हिंद, जय भारत।